तो आज हम एक ग्रुप के बारे में बात करेंगे C star comma dot non zero complex numbers का ग्रुप होगा मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में। इसमें हम क्या देखेंगे कि इसके हर एक एलिमेंट का order ज़रूरी नहीं हो, लेकिन हर order का एलिमेंट इसमें एग्जिस्ट करता है, ठीक है? तो पहले हम क्या प्रूफ कर लेते हैं कि इसमें हर order का एलिमेंट एग्जिस्ट करता है। तो हमने एक रैंडम नंबर लिया इसमें तो वो किस तरह का होता है? Alpha is equals to r e to the power i theta. और यहाँ पे हम क्या करते हैं? आर को जो है वो वन पुट कर लेते हैं। तो अब ये क्या बचेगा हमारा? एंड अल्फ़ा की power n is equals to one हमने मान लिया कि जो है ये एन order का एलिमेंट है। तो अल्फ़ा अल्फ़ा की power n is equals to one आ जाएगा। वन इसमें क्या है? आइडेंटिटी है। अब यहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू पुट करेंगे तो ये क्या आ जाएगी? ई की power i theta. R is equals to हमने वन पुट किया और वन हमारा क्या होता है? ये हमारा हो जाता है cos cos m pi plus i sine n pi, two n pi, ठीक है? नहीं तो यहाँ पे जो है माइनस का भी आ जाएगा एम पाई पे, तो टू एम पाई लेंगे, ठीक है? अब ये हमारा तो हमेशा ज़ीरो रहेगा, ये हमेशा वन रहेगा, तो ये वन के इक्वल आ जाएगा। इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं? E to the power two m pi i, और इसको हम लिख सकते हैं इस तरीके से, ठीक है? जब कंपेयर करेंगे तो n i theta is equals to किसके हो जाएगा? Two m pi i, theta is equals to two m pi by n. ये तो हमारा जनरल आ गया। अब हम क्या करते हैं, एम जो है वो वन पुट कर लेते हैं। तो एम जब वन पुट करेंगे तो थीटा हमारा किस तरह का हो जाएगा? टू पाई बाई एन। तो अल्फा जो है हमारा अगर इस तरह का एलिमेंट है तो इसका हर order एग्जिस्ट करता है। अब जैसे यहाँ पे एग्जांपल के लिए देख लेते हैं, अगर हम एन जो है वो टू order का है, यानी एन हम अगर टू पुट करें तो क्या order टू का एलिमेंट मिलेगा? तो यहाँ पे हम n is equals to two put कर देंगे। Alpha is equals to e to the power two pi i by two, two से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा e to the power pi i. अब यहाँ पे अल्फा स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा e to the power two pi i, और ये हमारा क्या आ जाएगा? वन आ जाएगा। तो इसका मतलब हमें किसी भी order का अगर एलिमेंट चाहिए है तो हम ये एलिमेंट लेंगे और इसमें एन की वैल्यू चेंज करते रहेंगे, हमें जो order चाहिए होगा हमें मिल जाएगा। दिस इंप्लाइज दैट अल्फा की power n is equals to one for all n belongs to natural number. For any order n there exist an element alpha belongs to C star. C star में इस तरह का एक एलिमेंट ज़रूर मिल जाएगा जो कि अल्फा की power n is equals to one हो जाए। अब हमें ये तो मिल गया कि कोई भी order अगर हमें एलिमेंट चाहिए किसी भी order का तो वो हमें सी स्टार में मिल जाता है।
अब हमें देखना क्या है कि क्या इसके हर एक एलिमेंट का order एग्जिस्ट करना चाहिए या नहीं करेगा। तो उसके लिए एक हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। Z हमने ले लिया e to the power i root root two और हमने मान लिया कि ये जो है इसका order क्या है, n है, तो z की power n is equals to one हो जाएगा। ये क्या इंप्लाई करेगा, e to the power i root two n, ये किसके इक्वल हो जाएगा, e to the power two pi i m, ठीक है। यहाँ पे वन जो है m हमारा z से कुछ भी हो तो ये हमारा जो है हमेशा वन आएगा। और यहाँ पे हम क्या कैंसिल आउट कर सकते हैं, पहले इसको कंपेयर कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा i root two n is equals to two pi i m, i से आई कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एन की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, two pi m by root two. अब देखिए यहाँ पे टू को हम क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट टू, ठीक है, under root two into under root two, under root two से under root two cancel out हो जाएगा, तो ये हमारा किसके इक्वल आ जाएगा, under root two pi m. अब यहाँ पे देखो ये हमारा क्या है, इरेशनल नंबर, ये भी हमारा इरेशनल नंबर है। अब हम अगर इन दोनों जो अलग अलग इरेशनल नंबर हैं, ठीक है, तो इनको अगर हम मल्टीप्लाई करें तो ज़रूरी नहीं है कि ये रेशनल हो जाए, ये भी इरेशनल ही रहेगा। यानी एक एलिमेंट अगर पाई है तो अगर दूसरा हमें इसी का रेशनल नंबर यानी अगर वन बाई पाई से हम मल्टीप्लाई करेंगे तब तो हमें जो है वन मिल जाएगा, लेकिन अगर हम कोई दूसरे नंबर के जो मतलब कोई दूसरा अगर हम रेशनल नंबर इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा वन नहीं होगा, यानी कि कभी भी रेशनल नहीं आएगा। तो ये तो हमारा इरेशनल ही रहेगा अंडर रूट टू और पाई, और एम हमारा वैसे भी इंटीजर्स था तो एम से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, एम हम कुछ भी रखेंगे ये हमेशा इरेशनल रहेगा, ये नेचुरल नंबर नहीं हो सकता। इसका मतलब कोई भी एन जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। और ये किस पे डिपेंड कर रहा था, एम पे, और एम को चेंज करने से कोई हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा है। यहाँ पे वन टू थ्री कुछ भी रखें हम, ये तो हमेशा इरेशनल रहेगा, तो ये नेचुरल नंबर में कभी बिलोंग नहीं करेगा। This implies that there does not exist n belongs to natural number such that z की power n is equals to one, यानी कोई भी एन ऐसा नहीं है जो कि हमें इस तरह से मिल जाए। This implies that z की power n is not equals to one for any n belongs to natural number. यानी ये जो हमने एलिमेंट लिया था ये हमने एक काउंटर एग्जाम्पल लिया था, तो इसका मतलब ये हुआ कि सी स्टार में ज़रूरी नहीं कि हर एक एलिमेंट का order एग्जिस्ट करता हो, लेकिन ये ज़रूरी है कि कोई भी order का अगर एलिमेंट चाहिए तो हमें इसमें मिल जाएगा। और वो क्या है, alpha is equals to e to the power two pi i by n, ठीक है। टू order का चाहिए तो यहाँ पे हम टू पुट कर देंगे, थ्री order का चाहिए तो हम यहाँ पे थ्री पुट कर देंगे और हमें सारे order के एलिमेंट्स मिल जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।